आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं बहुत खूबसूरत सी पोएम एंड फन फैक्ट कि ये पोएम भी खूबसूरती के बारे में है। यस you are right, आज हम लोग पढ़ेंगे a thing of beauty जो ली गई है Flamingo की बुक से class 12। और ये पोएम एक एक्सट्रैक्ट है एंडीमियन पोएम का जो लिखी गई है जॉन किट्स के द्वारा। इससे पहले कि आप इस पोएम की फीलिंग में खो जाएं, आप इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि हम कभी भी पोएम को बेहतरीन बनाने में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं। जॉन किट्स ने बताया है कि रियल मीनिंग क्या होता है ब्यूटी का। वो बताते हैं कि जब आप बीमार हों तो उसे देखकर आपको हैप्पीनेस मिले तो वह है thing of beauty. वो बताते हैं कि जब आप अपनी ज़िंदगी से लड़ रहे हों तो उसे देखकर आपको नई दिशा मिले तो वह है thing of beauty. वो इस पोएम में ये भी बताते हैं कि जब ये ज़िंदगी पूरी तरीके से प्रॉब्लम से भरी हुई है, ये प्रॉब्लम का एक बड़ा रेड ट्रैप है, तो इसे हम क्यों जीना चाहते हैं। वह बताते हैं कि बस उस thing of beauty के सहारे जो हमें हौसला देता है, हमें हैप्पीनेस देता है, नई उमंग देता है हमारी ज़िंदगी में। A thing of beauty is a joy forever. वह सभी वस्तुएं जिनकी सुंदरता से हमको प्रसन्नता मिलती है, it's loveliness increases, उसका प्यारापन सदा बढ़ता रहता है। It will never pass into nothingness, और उसका अस्तित्व कभी समाप्त नहीं होगा। मतलब वह सभी वस्तुएं जिनकी सुंदरता से हमको प्रसन्नता मिले, उसका प्यारापन सदा बढ़ता रहता है और उसका अस्तित्व कभी समाप्त नहीं होगा। But will keep a bower quiet for us and sleep full of sweet dreams and health and quiet breathing. और हमारे लिए यह पूरा वातावरण, but will keep a bower मतलब हमारे लिए पूरा वातावरण, पूरा बगीचा, वह लंबा पेड़, क्वाइट फॉर अस शांत हो जाएगा, and sleep full of dreams and health and quiet breathing, और यह एक अच्छी नींद, सुनहरे सपने, स्वास्थ्य और सुंदर स्वच्छ सांसें प्रदान करेगा। मीन्स इस लाइन में वह हमें यह बताना चाहते हैं कि यह जो पूरा वातावरण है, यह जो पूरा बगीचा और यह एक लंबा पेड़, जब हम इसके नीचे सोने जाएंगे तो यह हमें सुनहरे सपने देगा, स्वास्थ्य और सुंदर सांसें प्रदान करेगा। Therefore on every morrow are we breathing a flowery wind to wind us to the earth. और इसके बाद जब हम उठेंगे तो यह अपनी फूलों की मालाओं से हमें घेर लेगी। मतलब जब हम उठेंगे सोकर तो यह अपनी फूलों की मालाओं से हमें को घेर लेगी और यह बिल्कुल ही शांत हो जाएगा जब हम सोएंगे।
तो अभी तक हमने ये देखा कि ये thing of beauty क्या है। इसमें बताया कि thing of beauty वह है जिसकी सुंदरता हमेशा बढ़ती रहे और उसका अस्तित्व कभी समाप्त नहीं होगा। इसके बाद यह बताया गया कि ए बावर क्वाइट फॉरेस्ट, बावर होता है बगीचा, मतलब एक बगीचा हमारे लिए शांत हो जाएगा जब हम सोएंगे और वह हमें सुंदर सपने, स्वास्थ्य और सुंदर हवा, स्वच्छ हवा देगा। और जब हम उठेंगे, on every morrow we are breathing, और हम सांस लेंगे किसकी, a flowery band to bind us to the earth, मतलब कि एक फ्लावरी बैंड हमको घेर लेगा, मतलब हमको लपेट देगा उस अर्थ में। मीन्स अब हम अर्थ से बिल्कुल तरीके से जुड़ चुके हैं। अब हम देखते हैं इसके आगे। Spite of despondence of the inhuman dearth of noble nature of the gloomy days. Spite of despondence का मतलब होता है निराशा के बावजूद, of the inhuman dearth of noble nature मतलब ह्यूमन में नोबल नेचर की कमी के कारण। मतलब इन लाइनों से मतलब से वो बताना चाहता है spite of despondence of the inhuman dearth of noble natures, मतलब वह निराशा से जो उत्पन्न हुई है स्वभावों की कमी के कारण। डर्थ का मतलब कमी होना, नोबल नेचर मतलब नोबल नेचर की कमी के कारण, स्पाइट ऑफ डेस्पोंडेंस मतलब उस निराशा के बावजूद, मतलब वह निराशा जो उत्पन्न हुई है स्वभावों के कमी के कारण, ऑफ the gloomy days और उदास दिनों के कारण भी, of all the unhealthy and over darkened ways, और वह सभी रास्ते जो हमारे स्वास्थ्य को एवं जो अंधेरों से भरे हुए हैं वो हमारे सिर्फ ढूंढने के लिए बने हुए हैं। इन स्पाइट ऑफ ऑल, और इसके बावजूद, some shape of beauty moves away the pall from our dark spirit. मतलब क्या होता है कि सौंदर्य का कोई ना कोई रूप हमारी दुखी आत्माओं पर पड़ा कफन उतार फेंकता है, अर्थात आत्मा जीवित उठती है। मतलब यहाँ पर यह बताने का प्रयास किया जा रहा है कि जितने भी अनहेल्दी रास्ते हैं, अंधेरे रास्ते हैं, वो हमारे सिर्फ ढूंढने के लिए बने हुए हैं। बट होता क्या है कि जो सम शेप ऑफ ब्यूटी होती हैं, मतलब ये thing of beauty क्या करती है कि उन सभी बुरी आत्माओं से हमको रास्ता, मतलब हम जिस रास्ते से जा रहे होते हैं उस रास्ते से मोड़ देती है और जो अच्छा रास्ता होता है वह हमको प्रदान करती है। Such as the moon, sun, trees old, young, sprouting a shady boon for simple sheep. जैसे कि मून, सन, ट्रीज वरदान है उस छोटे से सीप के लिए, एंड सच एज डेफोडिल्स, और यहाँ तक कि डेफोडिल्स भी। डेफोडिल्स एक प्रकार का छोटा सा पेड़ होता है जिसमें पीले फूल आते हैं। With the green worlds they live, वह उस हरे भरे संसार में रहते हैं। एंड क्लियर रिल्स मीन्स जहाँ स्वच्छ जल धाराएं हैं। मतलब इसमें यह बताया जाता है कि सच एज डेफोडिल्स, जो डेफोडिल्स होते हैं वह हरे भरे संसार में रहते हैं जहाँ पर स्वच्छ जल धाराएं हैं। That's for themselves a cooling covert make giants the hot season.
जो उसके लिए कूलिंग का काम करता है उसे जीएंट हॉट सीजन में, मतलब जो डेफोडिल्स होते हैं उनको कूलिंग चाहिए होती है, मतलब उनको ठंडक चाहिए होती है, इसलिए वह उस स्थान पर रहते हैं जहाँ पर हरे भरे मौसम हो, मतलब पेड़ हो और क्लियर रिल्स हो, झरने हो, क्योंकि झरने ज़्यादातर ठंडे होते हैं जिससे उनको ठंडक मिल सके। The mid forest break rich with sprinkling of fair musk rose blooms. Musk rose blooms का मतलब होता है कूजा और गुलाब के फूल। The mid forest break means that कि जो ये कूजा और गुलाब के फूल होते हैं ये इस प्रकार स्प्रिंकल हुए होते हैं, इस प्रकार खिले हुए होते हैं कि ये लगता है कि इन्होंने फॉरेस्ट को दो हिस्सों में बांट दिया है। And such too is the grandeurs of the dooms, और ऐसी ही शान है उन मृत्यु स्थानों की, मीन्स जो सफ़ेद कूजा थे उनको कंपेयर किया गया है grandeurs of the dooms means मृत्यु स्थानों से। We have imagined for the mighty dead, जिनकी कल्पना हमने मृतकों के लिए की थी। यहाँ पर जो कूजा के फूल हैं वो इस प्रकार फैले हुए हैं कि वह दो हिस्सों में फॉरेस्ट को बांट रहे हैं और उनको कंपेयर किया गया है उन मृत्यु स्थानों से, क्योंकि जो मृत्यु लोग होते हैं उनको सफ़ेद से किया जाता है, सिंबलाइज किया जाता है, इसीलिए सफ़ेद कूजा के फूलों को कंपेयर किया गया है मृत्यु स्थानों से, जिनकी कल्पना हमने अपने मृतकों के लिए की थी। All lovely tales that we have heard or read, वे सारी प्यारी कहानियाँ जो हमने सुनी थी या पढ़ी थी। An endless fountain of immortal drink, एक अनंत सा झरना उस अमृत का, pouring into us from the heaven brink, means जो स्वर्ग से गिरता है और हम तक आ पहुंचता है। इस पैराग्राफ में फर्स्टली यह बताया जाता है कि डेफोडिल्स उस स्थान पर रहते हैं जहां उन्हें ठंडक मिले, लाइक रील्स के पास। इसके बाद बताया जाता है कि कूजा सफ़ेद फूलों के द्वारा फॉरेस्ट को दो हिस्सों में बांट दिया गया है, मतलब ऐसा फील होता है कि उन्होंने दो हिस्सों में उसे बांट दिया है फॉरेस्ट को। इसके बाद सफ़ेद फूलों को कंपेयर किया गया है उन मृत्यु स्थानों से। Then बताया जाता है कि वे सभी कहानियाँ उस झरने की तरह हैं जो स्वर्ग से आती हैं, मतलब उस जो कहानियाँ हम लोगों ने सुनी हैं या पढ़ी हैं उनको अमृत से कंपेयर किया गया है, अमृत ही बताया गया है। तो यहाँ पर हमारी यह पोएम समाप्त होती है, a thing of beauty. Hope आपने इस पोएम को फील किया होगा जो लिखी गई है जॉन कीट्स के द्वारा, और इसी प्रकार की सारी पोएम्स हमने कवर की हैं और उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और आप सभी उन कहानियों को भी फील कर सकते हैं इसी म्यूज़िक लाइरिक में। होप आपको यह कहानी पसंद आई होगी और मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।